हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग देखने वाले हैं India through a traveller's eye का चैप्टर। इस चैप्टर को लिखा है Pearl S Buck ने। किसने लिखा है? Pearl S Buck ने लिखा है। ओके, उनका जन्म कब हुआ था वो देखिए, कब हुआ था तो 26 जून अठारह सौ बिरानवे में हुआ था। ठीक है, कहाँ पे? तो यूनाइटेड स्टेट्स पे हुआ था। उनका डाइट कब हुआ था? 6 मार्च 1973 में हुआ था। कहाँ पे हुआ था? यूनाइटेड स्टेट्स में हुआ था। ये आपके ऑब्जेक्टिव क्वेश्चंस में पूछे जा सकते हैं, तो इसलिए इनको नोट डाउन जरूर करिएगा अपने कॉपी में। तो देखिए चैप्टर में क्या कहा जा रहा है, India through a traveller's eye is an extract from, वो कहाँ से लिया गया एक्सट्रैक्ट मतलब लिया गया है, कहाँ से लिया गया है? My several worlds, my several worlds कहाँ से लिया गया है? My several worlds which is a personal record of her life. ठीक है, वो क्या है? इन हर लाइफ मतलब उनके लाइफ का ये क्या है, एक पर्सनल रिकॉर्ड रहा है। ठीक है, it shows her love, जो दिखाता है उनके लव को, ठीक है, उनके प्यार को दिखाता है। ठीक है, for the poorest people living in Indian villages, किसके प्रति? जो यहाँ पे गरीब लोग हैं, कहाँ के? पुअरेस्ट पीपल, ठीक है, लिविंग कहाँ रहते हैं? जो इंडियन विलेजेस, जो मतलब भारत के गांव में रहते हैं, उनके प्रति उन्होंने अपना प्यार दिखाया है। ठीक है, उनके प्रति उन्होंने अपना प्यार दिखाया है। ठीक है, it shows her love. Okay, चलिए नेक्स्ट स्लाइड पे चलते हैं। नेक्स्ट स्लाइड पे देखिए क्या कहा जा रहा है। In this chapter Pearl S Buck, देखिए ये राइटर का नेम है, नोट कर लीजिएगा, Pearl S Buck. Okay, Pearl S Buck has described her visit to India. उन्होंने क्या डिस्क्राइब किया है, किसके बारे में बताया है उन्होंने? तो जब उन्होंने India को विजिट किया था, ठीक है, जब उन्होंने India को विजिट किया था, विजिट मतलब होता है घूमना फिरना, ठीक है, एक्सप्लोर करना चीजों को, ठीक है, visit. She says India had always been part of the background of her life. वो क्या कहती है कि India जो है, ठीक है, वो उनके बैकग्राउंड से जुड़ा ही हुआ है। ठीक है, उनका जो बैकग्राउंड रहा है उनसे वो जुड़ा ही रहा है। ठीक है, उनका एक पार्ट रहा है। ठीक है, उनका एक पार्ट रहा है। कैसे रहा है आगे देखते हैं। She had heard a lot more of India, उन्होंने बहुत सुना है। ठीक है, हर्ड, ठीक है, हियर का ये सेकेंड फॉर्म थर्ड फॉर्म होता है, लेकिन ये थर्ड फॉर्म है क्योंकि ये हैड के बाद यूज किया गया है, क्योंकि have, has और हैड इन तीनों के बाद थर्ड फॉर्म यूज किया जाता है। ठीक है, मैंने आपको टेंस में अच्छे से बताया हुआ है। तो सुना था, कहाँ से सुना था? फ्रॉम हर फैमिली डॉक्टर। उन्होंने कहाँ से सुना था? अपने फैमिली डॉक्टर से सुना था। ओके, चलिए आगे देखते हैं। And his wife who were Indians, और जो उनका जो फैमिली डॉक्टर होता है ना, उनकी जो पत्नी थी, ठीक है, उनका जो फैमिली डॉक्टर था, उनकी जो पत्नी थी वो कहाँ की थी? वो इंडियंस थी, इसीलिए वो India के बारे में इतना कुछ जान पाई थी अमेरिका में जब वो थी तभी। ठीक है, आगे देखिए।
She had also learned Buddhism and the life story of Lord Buddha. और उन्होंने किन के बारे में जाना था, किन के बारे में सीखा था, लर्न किया था किन के बारे में, तो लॉर्ड बुद्धा का जो स्टोरी था, आप लोग जानते होंगे गौतम बुद्ध के नाम से, है ना, इंग्लिश में क्या बोलते हैं, लॉर्ड बुद्धा, ठीक है। तो उनके लाइफ स्टोरी के बारे में उन्होंने जाना। आप भी जान सकते हैं गाइस, क्योंकि उनके लाइफ स्टोरी से आपको बहुत कुछ सीखने को मिल सकता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट स्लाइड पे देखिए क्या कहा जा रहा है। The writer had come to India, writer है वो come to had come to India, the writer had come to India not see the Taj Mahal, Fatehpur Sikri और एनी हिस्टोरिकल प्लेसेस। जो राइटर है वो India आती है, ठीक है, नॉट सी देखने के लिए, क्या नहीं देखने के लिए, नॉट सी, ठीक है। India तो वो आती है लेकिन क्या नहीं देखने के लिए, मतलब वो उनका जो इंटरेस्ट रहता है वो ताजमहल को देखने का नहीं रहता है, ठीक है। ताजमहल, फतेहपुर सीकरी और एनी हिस्टोरिकल प्लेस, वो हिस्टोरिकल प्लेस सबको भी देखने के लिए नहीं आती है, ठीक है। उनका मिशन क्या रहता है वो देखिए। Her mission was to see and listen to the young intellectuals of Indian cities and the peasants in villages. क्या होता है पेजेंट्स का मतलब होता है किसान, ठीक है, और इंटेलेक्चुअल्स मतलब क्या होता है, जो बुद्धिजीवी होते हैं ना उनको बोला जाता है। तो यंग यानी जो यहाँ के India के जो सिटीज के जो यंग इंटेलेक्चुअल्स हैं यानी बुद्धिजीवी हैं, उनके बारे में वो उनको देखने, ठीक है, और उनसे कुछ सुनने के लिए आई थी वो। उनका मिशन ये नहीं था कि वो India विजिट करेंगी तो वो यहाँ के जो हिस्टोरिकल प्लेसेस है वहाँ पे वो जाएंगे। उनका मिशन मेनली ये था कि यहाँ के जो लोग हैं, जो बुद्धिजीवी हैं, उनके बारे में जानना, किसानों के बारे में जानना, ठीक है, जो विलेजेस में रहते हैं उन सब के बारे में जानना। आगे देखिए क्या बोलती हैं वो। She found thousands of young intellectuals trained in English schools. और उन्होंने क्या देखा, पाया है, उन्होंने क्या पाया, फाउंड, उन्होंने पाया है कि थाउजेंड्स ऑफ यंग इंटेलेक्चुअल्स, मतलब बहुत सारे जो यंग बुद्धिजीवी जो लोग हैं यहाँ पे, ठीक है, ट्रेंड इन इंग्लिश स्कूल्स, वो कहाँ पे ट्रेंड किए गए हैं, इंग्लिश स्कूल्स में, वर जॉबलेस इन India, और वो क्या है, जॉबलेस है, मतलब वो उनके पास कोई भी जॉब नहीं है, ठीक है। यहाँ पे आप देखते ही हैं बेरोजगारी थोड़ा सा ज्यादा है, तो वो भी वो चीज़ नोटिस करती हैं कि यहाँ पे मतलब यंग इंटेलेक्चुअल्स जो है वो ट्रेंड किए जाते हैं इंग्लिश स्कूल में, लेकिन फिर भी वो क्या रहते हैं, जॉबलेस रहते हैं, ठीक है, वर जॉबलेस इन India. तो उन्होंने ये भी एक चीज नोटिस किया था। चलिए आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। नेक्स्ट स्लाइड पे देखिए क्या कहा जा रहा है। The writer stayed with an Indian family in a village. Stayed मतलब होता है, स्टेड मतलब क्या होता है, स्टे, ठीक है, स्टे मतलब होता है रुकना, स्टेड हो गया, ये भी टू यूज किया गया है यहाँ पे। तो राइटर रुकती हैं, ठीक है, इंडियन फैमिली के साथ, कहाँ पे, तो विलेज में, किसी गांव में वो रुकती हैं, ठीक है। आगे देखिए, Indians had great rewards for great men and women.
India जो है ना वो ग्रेट रिवॉर्ड रखता है, किसके प्रति ग्रेट रिवॉर्ड रखता है, किसके प्रति? जो यहाँ के महान व्यक्ति हुए हैं, यहाँ पे जो महान आदमी हुए हैं या फिर जो महान औरतें हुई हैं, उनको वो ग्रेट रिवॉर्ड में रखता है। ठीक है, आगे देखिए, she found deep devotion for Gandhi ji among Indians. Devotion का मतलब समझिए कि भक्ति, एक तरीके से डिवोशन मतलब भक्ति। तो यहाँ पे उन्होंने पाया कि गांधी जी से है ना लोग बहुत ज्यादा प्यार करते हैं, ठीक है, उनका भक्ति करते हैं, उनके उनके बताए गए मार्गों पे चलते हैं, है ना, उन्होंने ऐसा भी पाया। आगे देखिए, India people are religious minded. India के जो पीपल है वो क्या है, रिलीजियस माइंडेड है, मतलब थोड़ा सा धार्मिक है, ठीक है। आगे देखिए, it had the best and worst both aspects, मतलब वो क्या बोलती है वो देखिए, यहाँ पे अच्छे से अच्छा है यानी बेस्ट भी है, ठीक है, और बुरे से बुरा भी है यानी वर्स्ट भी है, बोथ एस्पेक्ट्स मतलब यहाँ पे क्या है, अच्छे से अच्छा भी है और बुरे से बुरा भी है। इस लाइन का मतलब यही कहा जा रहा है, बोथ एस्पेक्ट्स मतलब यहाँ पे दो तरह के हैं, ठीक है, यहाँ पे दो पहलू हैं, एक तो अच्छे से अच्छा भी आपको मिल जाएगा देखने को और एक तो बुरे से बुरा भी देखने को मिल जाएगा। आगे बढ़ते हैं नेक्स्ट स्लाइड पे। यहाँ पे देखिए क्या कहा जा रहा है, the writer wrote a book. Writer ने एक बुक लिखा है, बुक का नाम क्या है याद रखिएगा, come my beloved, come my beloved. तो ये आपसे पूछा जा सकता है ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में कि कम माई बिलव्ड किसने लिखा है, तो याद रखिएगा Pearl S Buck ने लिखा है। Okay, on her visit to India, जब उन्होंने India को विजिट किया था तब उन्होंने ये चीज लिखा था, बुक लिखा था। इस बुक का क्या नाम था, कम माई बिलव्ड। तो ये याद रखिएगा, ये ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन में आ सकता है। आगे देखिए, most Americans could not appreciate it. बहुत सारे जो अमेरिकन है वो क्या किए, अप्रिसिएट नहीं किए इस चीज को, मतलब इस उन्होंने जो ये किताब लिखा उस चीज को अप्रिसिएट नहीं किए क्योंकि वो उससे रिलेट नहीं कर पा रहे थे, क्योंकि वो तो India के बारे में लिखा हुआ था, तो India और अमेरिका में काफी ज्यादा डिफरेंस है, ठीक है। But her book is not a puzzlement to Indians readers, और वो बोल रही है कि पजलमेंट नहीं है, मतलब यहाँ उन्होंने जो किताब लिखा है वो पजल नहीं है, ठीक है, India के रीडर्स के लिए, जो यहाँ के रीडर्स हैं, India के जो भारतीय रीडर्स हैं, ठीक है, जो भारत के लोग अगर इस बुक को पढ़ेंगे तो उनके लिए वो पजलमेंट नहीं है, ठीक है, लेकिन वहाँ के जो अमेरिकन है उन्होंने अप्रिसिएट नहीं किया, ठीक। आगे देखिए, in this extract she had shown her love for the people of India, और वो क्या, उन्होंने क्या किया है, अपना सो की, सोन किया है, अपना लव दिखाया है किनके प्रति, तो India के लोगों के प्रति। And try to show the feeling of Indian people, और उन्होंने कोशिश किया है कि यहाँ के जो इंडियन लोगों का जो फीलिंग्स है उनको वो दर्शाने का कोशिश किया है उन्होंने जो ये बुक लिखा था ना उसमें, ठीक है, उन्होंने क्या किया है, यहाँ के जो इंडियन पीपल है उनका जो फीलिंग्स होता है उनको भी वहाँ पे उन्होंने कोशिश किया है दिखाने का, ठीक है, शो करने का, दिखाने का। तो यही चीज़ यहाँ पे कहा जा रहा था। तो I hope so कि आप लोगों को जो इसका पूरा का हिंदी है वो अच्छे से समझ में आ गया होगा कि इस चैप्टर में क्या कहा गया है। तो यहाँ से आपको बहुत सारा ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन भी बन सकता है, तो ध्यान रखिएगा कि कहाँ कहाँ से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकता है। जहाँ जहाँ हाईलाइटेड है वहाँ वहाँ तो आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन ही सकता है। जैसे कम माई बिलॉब्ड किसने लिखा है, है ना, Pearl S Buck ने लिखा है। तो इन सारे से ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन सकता है, तो इन सबको अपने कॉपी में नोट डाउन जरूर करें। अगर आपको पीडीएफ वगैरह चाहिए तो Telegram चैनल ज्वाइन कर लीजिए, आपको पीडीएफ वहाँ पे फ्री में मिल जाएगा। और अगर आपको किसी चैप्टर में डाउट आता है तो नीचे कमेंट करिएगा, आपके जो भी डाउट होगा उसको सॉल्व किया जाएगा। तो गाइज आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं फिर किसी नेक्स्ट वीडियो के साथ। Thanks for watching.